दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूँगी magnesium sulphate के साथ में NPK तेरह जीरो पैंतालीस, boron NPK zero बावन चौंतीस, यूरिया और चिलेटेड फॉर्म में जो भी न्यूट्रिएंट वगैरह आते हैं वो मिक्स कर सकते हैं या नहीं कर सकते। संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में कवर करूंगी। लाइव आपको मैं घोल तैयार करके भी दिखाऊंगी कि magnesium sulphate के साथ में आपको क्या-क्या मिक्स करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं anita singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले magnesium sulphate के साथ में NPK तेरह जीरो पैंतालीस मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते, इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है NPK तेरह जीरो पैंतालीस, पोटेशियम नाइट्रेट इसे कहते हैं, जिसमें कि नाइट्रोजन तेरह परसेंट होता है और पोटेशियम पैंतालीस परसेंट इसमें होता है। फास्फोरस दोस्तों इसमें नहीं होता है। तो इनका combination चेक करने के लिए सबसे पहले कांच के गिलास में पानी लिया है और इसमें सबसे पहले घोल तैयार कर रही हूँ NPK तेरह जीरो पैंतालीस, जो कि वाटर सोलेबल है, हंड्रेड परसेंट water soluble ये आता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। और combination के लिए नेक्स्ट लेंगे magnesium sulphate. मेरे पास दोस्तों ये श्रीराम का है, आप किसी भी कंपनी के magnesium sulphate ले सकते हैं, सभी के सेम और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। Magnesium sulphate जो मेरे पास है इसमें मैग्नीशियम है नौ पॉइंट छः परसेंट और सल्फेट सल्फर है बारह परसेंट, दोनों ही सेकेंडरी पोषक तत्व होते हैं। तो दोस्तों अब जिस गिलास में NPK तेरह जीरो पैंतालीस को मिक्स किया है उसी में अब मिक्स किया है ये magnesium sulphate. दोनों को एक साथ मिक्स कर लिया और पाँच मिनट तक वेट करते हैं इनमें क्या रिएक्शन होता है या नहीं होता है। तो ये दोस्तों मैंने पाँच से दस मिनट तक वेट कर लिया और आपके सामने इसका नतीजा है, ये देखिए बिल्कुल क्लीन है, हंड्रेड परसेंट दोनों ही वाटर सोलेबल हैं और एक साथ में आप इनका combination तैयार करके अपने फसलों में स्प्रे कर सकते हैं। मिक्स करके लंबे समय तक इसको रखे नहीं, मिक्स करते ही आपको अपनी फसलों में आप ड्रिप से चलाइए या फिर स्प्रे कीजिए। Magnesium sulphate के साथ में NPK जीरो बावन चौंतीस भी आप मिक्स कर सकते हैं, इसके साथ में यूरिया भी मिक्स कर सकते हैं। चिलेटेड फॉर्म में जो माइक्रो न्यूट्रिएंट या न्यूट्रिएंट आते हैं उनको भी आप मिक्स करके यूज कर सकते हैं। और अभी जो combination तैयार किया है magnesium sulphate और NPK तेरह जीरो पैंतालीस, इसके साथ में boron जो ट्वेंटी परसेंट आता है इसको मिक्स करके और देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है। इसके साथ में मिक्स करने के लिए मैंने लिया है ये कोरोमंडल का जो ट्वेंटी परसेंट boron आता है वो लिया है। आप किसी भी अन्य कंपनी का भी यूज कर सकते हैं, सभी के सेम और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। तो ये भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया इसमें।
और अब फिर से पाँच से दस मिनट तक वेट करते हैं, क्या इनका रिएक्शन होता है, क्या रिजल्ट रहेगा। तो दोस्तों 10 मिनट बाद में ये रिजल्ट आपके सामने है, बिल्कुल भी नहीं फटा है ये combination और बेझिझक आप अपनी फसलों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मिक्स करके लंबे समय तक किसी भी टाइप का combination अगर आप यूज कर रहे हैं तो लंबे समय तक रखना नहीं चाहिए, मिक्स करते ही यूज कर लेना चाहिए। और भी कोई क्वेरी है और भी magnesium sulphate के साथ में आप कुछ मिक्स करना चाह रहे हैं तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।